अव्यक्त शिक्षाओं का अनमोल ये खजाना हर दिल पे लिख दिया है, हर दिल पे लिख दिया है जिंदगी का अफसाना। Amulya Ratan, Amulya Ratan, Amulya Ratan.
यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत Amulya Ratan में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दाता वरदाता भाग्य विधाता परम पिता परमात्मा संगम युग पर हम आत्माओं को ऐसा श्रेष्ठ भाग्य देते हैं जो एक साधारण मनुष्य आत्मा देवात्मा बन जाती है, पतित आत्मा पावन आत्मा बन जाती है और मनुष्य पुजारी से पूज्य बन जाता है। संगम युग के इस श्रेष्ठ भाग्य को व भाग्यशाली आत्माओं के विभिन्न लक्षणों को आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा विस्तार पूर्वक जानेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 3 अक्टूबर 1992 के महावाक्यों पर। इसका टॉपिक है ब्राह्मण अर्थात सदा श्रेष्ठ भाग्य के अधिकारी। परमात्मा कहते हैं कि यह ब्राह्मण जन्म मिला ही है कल्प पहले के भाग्य अनुसार। जन्म ही श्रेष्ठ भाग्य के आधार पर है, क्योंकि ब्राह्मण जन्म स्वयं भगवान द्वारा होता है। अनादि बाप और आदि ब्रह्मा द्वारा यह अलौकिक जन्म प्राप्त हुआ है। जो जन्म ही भाग्य विधाता द्वारा हुआ है, वह जन्म कितना भाग्यवान हुआ। अपने इस श्रेष्ठ भाग्य को सदा स्मृति में रख हर्षित रहते हो, सदा स्मृति प्रत्यक्ष स्वरूप में हो, सदा मन में इमर्ज करो, सिर्फ दिमाग में समाया हुआ है ऐसे नहीं, लेकिन हर चलन और चेहरे में स्मृति स्वरूप प्रत्यक्ष रूप में स्वयं को अनुभव हो और दूसरों को भी दिखाई दे कि इन्हों की चलन में, चेहरे में श्रेष्ठ भाग्य की लकीर स्पष्ट दिखाई देती है। मतलब जब हम कहते हैं कि कल्प पहले के भाग्य अनुसार, इससे क्या तात्पर्य है?
ये सृष्टि चक्र जिसको परमात्मा कल्प कहते हैं, पूरा कल्प पाँच हजार साल के बाद रिपीट होता है।
और जब रिपीट होता है तो जो पिछले कल्प में हम सबने विजय प्राप्त की है, जो हमने ऊंचे श्रेष्ठ भाग्य को पाया है, वही इस संगम पर फिर से रिपीट हो रहा है। इसलिए परमात्मा कहते हैं कल्प पहले मिसल, कल्प पहले की तरह इस समय भी आप भाग्य विधाता बाप के बच्चे बने। क्योंकि परमात्मा जो निराकार है, वो निराकार परमात्मा जब साकार तन में प्रवेश करते हैं तो जिस तन को उन्होंने आधार बनाया उसका नाम रखा ब्रह्मा। और ब्रह्मा के द्वारा जो रचना रची, जो द्विज जन्म दिया, मर्जीवा जन्म दिया, उसको ब्राह्मण कहा, ब्रह्मा की मुख वंशावली संतान। तो जो ब्रह्मा भाग्य विधाता माना है, शिव बाबा वरदाता है, ब्रह्मा बाबा भाग्य विधाता है। उनके द्वारा जिन बच्चों ने जन्म प्राप्त किया वो हैं बहुत भाग्यशाली आत्माएं, जिन पर भगवान की नज़र पड़ी, जिन्होंने अपना बच्चा बना लिया। तो जब हम उनके बच्चे बन गए, ब्राह्मण बन गए, तो हमारे भाग्य की रेखा जैसे परमात्मा ने खींच दी। और ये हमारे चलन से, हमारे चेहरे से लोगों को अनुभव हो कितनी भाग्यवान आत्माएं हैं, जिनकी पालना, जिनकी पढ़ाई, जिनका मार्गदर्शन स्वयं भगवान कर रहे हैं। तो इसलिए परमात्मा कहता है ये भाग्य आप बच्चों के चेहरे से, चलन से लोगों को दिखाई देना चाहिए। ये स्मृति रहनी चाहिए कि हम ब्राह्मण कुलभूषण इतनी श्रेष्ठ महान आत्माएं हैं।
जी, परमात्मा आगे कहते हैं कि कितने प्रकार के भाग्य प्राप्त हैं उसकी लिस्ट सदा मस्तक पर स्पष्ट हो। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि पहला भाग्य जन्म ही भाग्य विधाता द्वारा हुआ है। दूसरी बात, ऐसा किसी भी आत्मा व धर्मात्मा महान आत्मा का भाग्य नहीं जो स्वयं भगवान एक ही बाप भी हो, शिक्षक भी हो और सतगुरु भी हो। सारे कल्प में ऐसा कोई है? एक ही द्वारा बाप के संबंध से वर्सा प्राप्त है, शिक्षक के रूप से श्रेष्ठ पढ़ाई और पद की प्राप्ति है, सतगुरु के रूप में महामंत्र और वरदान की प्राप्ति है। वर्से में सर्व खजानों का अधिकार प्राप्त किया है।
यही इस संगम युग की विशेषता है जो परमात्मा हम सबको इन तीन स्वरूपों से पालना दे रहे हैं। पिता के रूप में हम सबको इतने खजाने दिए, वर्षा दिया, जो उनकी प्रॉपर्टी है, शांति, प्रेम, आनंद, सुख, जिसका वो सागर है, वो सर्व शक्तियाँ, सर्व गुण अपने बच्चों को दे देते हैं वर्षे के रूप में। और फिर शिक्षक बन करके हमें इतनी ऊंची पढ़ाई पढ़ाते, तीनों कालों का, तीनों लोकों का ज्ञान दे करके, नॉलेजफुल बना करके श्रेष्ठ पद की प्राप्ति कराते और सतगुरु के रूप में हमें मन मना भव का मंत्र देते और साथ साथ वरदानों से भरपूर करते। तो परमात्मा कहता है पूरे कल्प के अंदर कोई एक ऐसी आत्मा नहीं होगी जो इन तीनों रूपों से अपने बच्चों की पालना करे। हो सकता है किसी का पिता टीचर हो, लेकिन वही गुरु भी बन जाए ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म।
तीनों चीज़ें बाप, शिक्षक और सतगुरु के रूप में संगम युग पर आप बच्चों को परमात्मा पालना मिल रही है, इसलिए सबसे श्रेष्ठ भाग्यवान आप हैं।
जी।
इस भाग्य की सदा स्मृति में रहें तो वो नशा, वो खुशी अपने चेहरे और चलन से दिखाई देगी।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि बाप द्वारा वर्सा और श्रेष्ठ पालना मिल रही है। परमात्मा पालना कितनी ऊंची बात है। भक्ति में गाते हैं परमात्मा पालनहार है, लेकिन आप भाग्यवान आत्माएं हर कदम परमात्मा पालना के द्वारा ही अनुभव करते हो। परमात्मा श्रीमत ही पालना है। बिना श्रीमत अर्थात परमात्मा पालना के एक कदम भी नहीं उठा सकते। तो सब पालना की इस परिभाषा को स्पष्ट करें।
कई बार इस बात को लोग समझ में नहीं पा रहे हैं कि परमात्म पालना हमें कैसे प्राप्त होती है। परमात्मा खुद बता रहे हैं कि बच्चे, आप बिना परमात्म पालना के एक कदम भी नहीं उठाते हो, क्योंकि हर कदम के लिए परमात्मा की श्रीमत मिली हुई है। जो श्रीमत है, जो उनकी आज्ञाएं हैं, जो श्रेष्ठ मत है, उस मत पर चलना, उसी मत के अनुसार अपने कदम उठाना, यही परमात्मा पालना है। अमृत वेले कैसे उठना है, कैसे स्नान पानी करना है, कैसे क्लास में आना है, कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे सेवाएं करनी है, कैसे संबंध संपर्क में आना है, हर बात के लिए परमात्मा ने श्रीमत दी। और श्रीमत अनुसार अगर हम सवेरे से रात तक चलते हैं तो जैसे हम परमात्मा पालना के अंदर उनकी छत्र छाया के नीचे चल रहे हैं, हम उसमें सेफ हैं, सेफ्टी का अनुभव करते हैं, यही उनकी पालना है।
बिल्कुल। जी। परमात्मा के कहते हैं कि जन्मते ही बेहद के खजानों से भरपूर हो अविनाशी वर्षे का अधिकार ले लिया। साथ साथ जन्मते ही त्रिकालदर्शी सत शिक्षक ने तीनों कालों की पढ़ाई कितनी सहज विधि से पढ़ाई, कितनी श्रेष्ठ पढ़ाई है और पढ़ाने वाला भी कितना श्रेष्ठ है, लेकिन पढ़ाया किन्हों को है? जिन्हों में दुनिया की नाउम्मीद है उन्हों को उम्मीदवार बनाया, न सिर्फ पढ़ाया, लेकिन पढ़ाई पढ़ने का लक्ष्य ही है ऊंच ते ऊंच पद प्राप्त करना। परमात्मा पढ़ाई से जो श्रेष्ठ पद प्राप्त कर रहे हो, ऐसा पद सारे वर्ल्ड के ऊंचे ते ऊंचे पद के आगे कितना श्रेष्ठ है। मतलब शिक्षक का ये भाग्य, इसको भी स्पष्ट करें।
क्योंकि परमात्मा शिक्षक बन करके हम बच्चों को तीनों कालों का ज्ञान देते हैं, त्रिकालदर्शी बना देते हैं। वर्तमान समय आदि हमारी जो इस समय की प्रेजेंट जीवन है, कैसे आदि मध्य अंत सृष्टि के चक्र के अंदर कैसे चलती है, आत्माएं कैसे इसके अंदर पुनर्जन्म लेती हैं, पूरा तीनों कालों का ज्ञान परमात्मा देते हैं। और पढ़ा करके इस पढ़ाई से इतना ऊंचा पद वो लक्ष्य देते हैं कि आप ही नर श्री नारायण समान बन सकते हो। आपके जीवन का ये लक्ष्य है कि मनुष्य आत्मा देव पद को प्राप्त कर ले। उस लक्ष्य की प्राप्ति जो परमात्मा की इस पढ़ाई से हमें हो रही है, उसकी भेंट में कोई भी दुनिया की ऐसी पढ़ाई नहीं है जो मनुष्य को देवता बना दे, नर को श्री नारायण बना दे, नारी को श्री लक्ष्मी समान बना दे।
हम्म।
और उसकी पढ़ाई स्वयं परमात्मा अपने बच्चों को, जिनके ऊपर कोई उम्मीदें न हो, ऐसे भोले सच्चे गरीब बच्चों को भगवान पढ़ाते हैं।
जी।
और वो शिक्षक बन करके अपने बच्चों को नॉलेजफुल, त्रिकालदर्शी, त्रिनेत्री, त्रिलोकीनाथ बना देते हैं। तो परमात्मा कह रहे हैं बच्चे देखो, आपके ऊपर दुनिया की नज़र नहीं जाती, लेकिन भगवान की नज़र गई।
हम्म।
आप उनकी पालना में पल रहे हो, उनकी शिक्षाओं से आगे बढ़ रहे हो और आपके जीवन का कितना महान ऊंचा लक्ष्य है। इस लक्ष्य के आधार से आपको ये पद की प्राप्ति होती है।
बिल्कुल। जी, परमात्मा कहते हैं कि आपको एक जन्म में जन्म जन्म के लिए श्रेष्ठ पद प्राप्त होने की परमात्मा गारंटी है और उस एक जन्म की पढ़ाई द्वारा एक जन्म भी पद प्राप्त कराने की कोई गारंटी नहीं। आप कितने भाग्यवान हो जो पद भी सर्वश्रेष्ठ और एक जन्म की पढ़ाई और अनेक जन्म पद की प्राप्ति।
उस पढ़ाई और इस पढ़ाई का कॉन्ट्रास्ट परमात्मा बता रहे हैं कि आज उस पढ़ाई में कोई पढ़ करके पास हो जाता है, मान लो उसने एम ए बी ए करके कोई डिग्री हासिल कर ली, उसके बाद अचानक उसकी अकाले मौत हो गई, तो उसको पद की प्राप्ति तो नहीं हो पाई, पढ़ाई किया पद नहीं मिला।
हम्म।
लेकिन परमात्मा कहते ये जो परमात्म पढ़ाई आप बच्चे पढ़ रहे हो, मान लो बीच में अगर किसी का शरीर भी छूट गया तो भी उसकी गारंटी है कि जो जितना समय जिसने अच्छी तरह से इस पढ़ाई को अपने जीवन में धारण किया है, उस पढ़ाई के अनुसार अनेक जन्म उसकी प्रारब्ध उसको प्राप्त होनी है।
हम्म।
परमात्मा की गारंटी है कि इस समय अगर उसने थोड़ा समय भी इस पढ़ाई को अपने जीवन में धारण किया, उतार लिया, तो इसके आधार से वो सतयुग और त्रेता के अंदर श्रेष्ठ ऊंच पद प्राप्त करेगा।
जी, परमात्मा की कहते हैं कि साधारणता में महानता दिखाई दे। जब आपके जड़ चित्र अभी तक महानता का अनुभव कराते हैं, आजकल भी कैसी भी आत्मा को लक्ष्मी नारायण व सीताराम व देवियां बना देते हैं, तो साधारण व्यक्ति में भी महानता का अनुभव कर सिर झुकाते हैं ना। जानते भी हैं कि ये वास्तव में नारायण व राम आदि नहीं है, बनावटी है, फिर भी उस समय महानता को सिर झुकाते हैं, नमन पूजन करते हैं। लेकिन आप तो स्वयं चैतन्य देव देवियों की आत्माएं हो। आप चैतन्य आत्माओं से कितनी महानता की अनुभूति होनी चाहिए, होती है।
आपके श्रेष्ठ भाग्य को मन से नमस्कार करें, हाथ व सिर से नहीं, लेकिन मन से आपके भाग्य का अनुभव कर स्वयं भी खुशी में नाचें। मतलब इस श्रेष्ठ भाग्य को और हमारी महानता को थोड़ा स्पष्ट करें।
परमात्मा हम सब बच्चों को कह रहे हैं कि साधारणता में भी महानता का अनुभव। आजकल की दुनिया में भी जो कोई नाटक करते हैं या कोई फिल्म शूटिंग करते हैं, मान लो किसी को श्री राम या श्री नारायण का ड्रेस पहना दिया और उसी रूप से उसको पार्ट दिया, रोल दिया, तो बहुत भावना से लोग उसके आगे नमन करते हैं। भले जानते हैं ये जो व्यक्ति है, ये व्यक्ति वो श्री राम नहीं है या श्री नारायण नहीं है, श्री सीता नहीं है, ये तो पार्ट बजा रहा है, लेकिन उस ड्रेस में, उस वेशभूषा में वो रोल अदा कर रहा है और उस रोल बजाने वाले, पार्ट बजाने वाले के आगे सब झुकते हैं जा कर के, जानते हुए भी उस महानता का प्रभाव उसकी ड्रेस पर, उसके पार्ट पर चल रहा है। तो परमात्मा कहता है वो तो आर्टिफिशियल है, थोड़े समय के लिए वो सजाए गए, बनाए गए हैं, और आप बच्चे तो चैतन्य में वो बनी हुई आत्माएं इस आकार स्वरूप में, साधारण रूप में हो।
जी।
तो आपके अंदर की जो स्मृति है वो आपके स्वरूप पर दिखाई दे और आपके आगे सभी आत्माएं उसी भावना से झुकें। इस तरह की स्थिति अंदर की आपकी होनी चाहिए। वो जितना हमें वो समान रहेगा, स्मृति रहेगी कि मैं वो श्री नारायण की आत्मा, श्री राम की आत्मा पाठ बजाते बजाते संगम युग पर अभी साधारण स्वरूप में उपस्थित हूँ और फिर से मुझे ये पद प्राप्त करना, उसके लिए मैं पढ़ रहा हूँ, उसके लिए मैं वो योग्यताएं अपने जीवन में धारण कर रहा हूँ। तब आपके अंदर से साधारणता से उस महानता का लोगों को अनुभव होगा।
हम्म।
जैसे वो आर्टिफिशियल पार्ट बजाने वालों से भी लोग उस अनुभव करते हैं और उसके आगे झुकते हैं, ऐसे ही आपके आगे अनेक आत्माएं झुकेंगी जब आप उस स्थिति में स्थित होंगे।
जी। बिल्कुल। परमात्मा के कहते हैं कि लोग पढ़ाई पढ़ते ही हैं इस जीवन के शरीर निर्वाह अर्थ कमाई के लिए, जिसको सोर्स ऑफ इनकम कहा जाता है। आपकी पढ़ाई द्वारा सोर्स ऑफ इनकम कितना है? मालामाल होना, आपकी इनकम का हिसाब क्या है? उनका हिसाब होगा लाखों में, करोड़ों में, लेकिन आपका हिसाब क्या है? आपकी कितनी इनकम है? कदम में पदम, तो सारे दिन में कितने कदम उठाते हो और कितने पदम जमा करते हो?
परमात्मा हम सब बच्चों को इतना ऊंचा समान स्मृति में दिलाते हैं कि उनकी इनकम कितनी होगी।
जी।
कोई भी पढ़ाई करता है, कोई आत्मा को उस पढ़ाई के आधार से बहुत अच्छा पद प्राप्त होता है और उस पद के आधार से उसकी पे होती है, भाई इसको 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख मिलेंगे।
लेकिन उस पढ़ाई से जो पद प्राप्त हुआ और उसके आधार से उसकी जो सोर्स ऑफ इनकम है वो तो फिर भी कुछ है, कुछ ही गिनती में है। लेकिन आप बच्चे संगम युग पर कितनी कमाई जमा कर रहे हो, क्योंकि आपकी एक एक श्वास में परमात्मा की याद है, एक एक कदम में जैसे पद्मों की कमाई जमा हो रही है। और एक जन्म के लिए नहीं, इस समय तो इनकम हो ही रही है, हर प्रकार से अविनाशी रत्नों से हमारी पालना हो रही है, पढ़ाई हो रही है, लेकिन यही स्थूल में भी सब प्रकार से संपन्नता देवी देवताओं के मंदिरों में, उनके महलों में दिखाई गई है। हीरे जवाहरात रतन सब जड़ित हैं, इतना धन धान्य संपन्न है, भारत सोने की चिड़िया कहलाता है।
हम्म। जी।
ऐसी श्रेष्ठ प्रारब्ध इस पढ़ाई से आप बच्चों को प्राप्त होती। इतनी इनकम इस समय आप कर रहे हो, अगर एक कदम परमात्मा की याद में श्रीमत अनुसार उठाते हो तो आपके एक एक कदम में पद्मों की कमाई जमा हो रही है।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि ब्रह्मा कुमार और ब्रह्मा कुमारी अर्थात मौज से मोहब्बत की जीवन बिताने वाले। ऐसे नहीं कि कभी मजबूरी कभी मोहब्बत। जब कोई समस्या आती है तो क्या कहते हो, चाहते नहीं हैं लेकिन मजबूर हो गए हैं। भाग्यवान अर्थात मजबूरी खत्म, मोहब्बत से चलने वाले। चाहते तो हैं लेकिन ऐसी भाषा भाग्यवान ब्राह्मण आत्माओं की नहीं है। भाग्यवान आत्माएं मोहब्बत के झूले में मौज में उड़ती हैं, उड़ती कला की मौज में रहती हैं, मजबूरी उनके आगे आ नहीं सकती।
अगर ये नशा, ये समान स्मृति में रहता है कि हम किसके बच्चे हैं, ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी, कोई साधारण जीवन नहीं है, स्वयं डायरेक्ट परमात्मा के द्वारा हमें नया जन्म मिला है। और इस जन्म की स्मृति अगर रहती है तो मौज का अनुभव, क्योंकि उसके साथ हम रहते हैं, मोहब्बत में रहते हैं, न कि मेहनत या मजबूरी का अनुभव करते हैं।
जी।
तो जो आत्माएं उस ऊंचे नशे और सम्मान में रहती हैं, हम किसके बच्चे हैं, कौन हमारी पालना कर रहा है, किसके द्वारा हमारी पढ़ाई हो रही है, तो उस सम्मान की स्मृति के आधार से मौज का भी अनुभव होता और उसके प्यार में, उसमें मोहब्बत में हम बहुत खुशी खुशी से अपनी जीवन व्यतीत करते हैं।
बिल्कुल।
कोई भी परीक्षाएं आएँ, कैसी भी बातें आ जाएं, उसमें ये नहीं लगता है कि मैं तो मजबूर हो गया हूँ, मुझे करना पड़ता है। जो मोहब्बत में रहते हैं वो मजबूरी का या मेहनत का अनुभव नहीं करते, वो तो मौजों में रहते हैं।
जी। परमात्मा कहते हैं तीसरी बात, सतगुरु द्वारा क्या भाग्य प्राप्त हुआ? पहले तो महामंत्र मिला, सतगुरु का महामंत्र क्या मिला? पवित्र बनो, योगी बनो। जन्मते ही यह महामंत्र सतगुरु द्वारा प्राप्त हुआ और यही महामंत्र सर्व प्राप्तियों की चाबी सर्व बच्चों को मिली। योगी जीवन, पवित्र जीवन ही सर्व प्राप्तियों का आधार है, इसलिए यह चाबी है। सब सर्व प्राप्तियों की इस चाबी को थोड़ा स्पष्ट करें।
जिस दिन से परमात्मा का हमें परिचय मिला, पहला पहला यही पाठ पढ़ाया गया, पवित्र बनो योगी बनो।
जी।
जैसे सतगुरु का ये हम सबको महामंत्र है और जिसने इस महामंत्र को सिर्फ जपा नहीं, अपने जीवन में उतार लिया, जो योगी बन गया, पवित्र जीवन जिसने बना ली, उसको सर्व प्राप्तियां अपने आप अखुट होती रहती हैं। इसलिए परमात्मा कहते हैं मनमना भव का जो मंत्र है या जो पवित्र बनो योगी बनो का महामंत्र आपको बच्चों को प्राप्त है, ये सर्व प्राप्तियों का आधार है।
हम्म।
केवल उस मंत्र का जाप नहीं करो, लेकिन ऐसी जीवन बना लो।
हम्म।
आपकी जीवन अगर योगी जीवन है, पवित्र जीवन है, तो आपको सर्व प्राप्तियां ऑटोमेटिक होती रहेंगी।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि अगर पवित्रता नहीं, योगी जीवन नहीं, तो अधिकारी होते हुए भी अधिकार की अनुभूति नहीं कर सकेंगे। इसलिए यह महामंत्र सर्व खजानों के अनुभूति की चाबी है। ऐसी चाबी का महामंत्र सतगुरु द्वारा सभी को श्रेष्ठ भाग्य में मिला है और साथ-साथ सतगुरु द्वारा वरदान प्राप्त हुए हैं। वरदानों की लिस्ट तो बहुत लंबी है ना, कितने वरदान मिले हैं, इतने वरदानों का भाग्य प्राप्त है जो वरदानों से ही सारी ब्राह्मण जीवन बिता रहे हो और बिता सकते हो। सब वरदानों से जीवन हम बिता रहे हैं, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
एक तरफ परमात्मा के द्वारा हमें सर्व खजानों की चाबी मिल गई, पवित्र और योगी जीवन, और जब ये जीवन हमारी बन जाती है और सर्व खजानों की चाबी प्राप्त हो जाती है, फिर परमात्मा कह रहे हैं कि आप बच्चों को हर कार्य की सफलता का वरदान मिला हुआ है।
जी। जी।
जो संकल्प बोल कर्म आप कर रहे हो, वो वरदाता बाप के द्वारा जैसे वरदान के रूप में आपको प्राप्ति हो रही है। सहज प्राप्ति को वरदान कहा जाता है। मेहनत वाला पुरुषार्थ नहीं, संकल्प करते हैं और सिद्धि प्राप्त हो जाती है। तो जैसे वरदाता बाप का वरदान मुझ आत्मा को प्राप्त है, जो संकल्प किया वो कार्य हो जाए, जो बोल बोला वो सिद्ध हो जाए, तो उसको कहते हैं जैसे इसको वरदान प्राप्त है।
हम्म।
तो परमात्मा सतगुरु के रूप में हम बच्चों को ऐसी श्रेष्ठ मत देते हैं, उस मत अनुसार अगर हमारे हर कर्म हो रहे हैं तो जैसे वरदाता के वरदान से हर कार्य की सिद्धि सफलता प्राप्त होती है, तो उस सिद्धि को, सफलता को वरदान कहते हैं।
हम्म। जी, परमात्मा कहते हैं कि बहुत काल से भाग्य की अनुभूति करने वाले अंत में भी पद्मा पदम भाग्यवान प्रत्यक्ष होंगे। अब नहीं तो अंत में भी नहीं, अभी हैं तो अंत में भी हैं। ऐसे कभी नहीं सोचना कि संपूर्ण तो अंत में बनना है। संपूर्णता की जीवन का अनुभव अभी से आरंभ होगा, तब अंत में प्रत्यक्ष रूप में आएंगे।
अभी स्वयं को अनुभव हो, औरों को अनुभव हो, जो समीप संपर्क में आए हैं उन्हों को अनुभव हो, और अंत में विश्व में प्रत्यक्ष होगा। तो प्रत्यक्षता की इस विधि को थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बार दिलासा होती है कि ये जो प्राप्तियां हो रही हैं ये अंत में हमारे को अनुभव होंगी।
जी।
परमात्मा कहता अंत में विश्व के आगे ये सब प्राप्तियों की प्रत्यक्षता होगी, लेकिन अभी से ही ये सब अनुभव आपको करने हैं।
जी।
जो कुछ प्राप्तियां संगम युग पर हो रही हैं वो वर्तमान में हो रही हैं। वर्तमान में हमारी जीवन के अंदर जैसे वरदाता से हम पल रहे हैं, हर कदम में हमें वरदानों से ही पालना हमारी हो रही है, उसका अनुभव मुझे अभी करना है। कई लोग सोचते हैं अंत समय में ये वरदानी जीवन बन जाएगी।
हम्म।
परमात्मा कहता है नहीं, बहुत काल से अगर आपने अभ्यास किया है, हर संकल्प, बोल और कर्म की सिद्धियां प्राप्त की है, वरदान प्राप्त किया है, अंत समय जब आएगा तो विश्व की आत्माएं आपको पहचानेंगी, उनके आगे प्रत्यक्षता होगी।
जी।
लेकिन वर्तमान समय ही आप इन सब का अनुभव करो।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने संगम युग की सर्वश्रेष्ठ प्राप्तियों को बहुत ही विस्तार पूर्वक समझा। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि हमें सदा अपने श्रेष्ठ भाग्य की स्मृति में रहना है कि स्वयं परम पिता परमात्मा हमें बाप, शिक्षक व सतगुरु बनकर वर्सा, शिक्षाएं व वरदान दे रहे हैं। परमात्मा ने कहा कि ब्रह्मा कुमार व ब्रह्मा कुमारी अर्थात सदा मौज में मोहब्बत से जीवन बिताने वाले, मजबूरी से नहीं। परमात्मा ने कहा कि सर्व प्राप्तियों का आधार है सतगुरु का महामंत्र, योगी बनो, पवित्र बनो। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में हम इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार। भाग्य के प्रकार। जन्म ही भाग्यविधाता द्वारा हुआ है। दो, स्वयं भगवान बाप के संबंध से वर्सा, शिक्षक के रूप से पढ़ाई व पद और सद्गुरु के रूप से महामंत्र और वरदान की प्राप्ति कराते हैं। तीन, हर कदम में परमात्म पालना का अनुभव, परमात्म श्रीमत ही पालना है। सर्व प्राप्तियों का आधार योगी जीवन, पवित्र जीवन। ऐसा जीवन नहीं तो अधिकारी होते हुए भी अधिकार की अनुभूति नहीं कर सकेंगे। मतलब से याद करना याद नहीं फरियाद होता है। याद से सर्व कार्य स्वतः ही सफल हो जाते हैं, कहने की आवश्यकता नहीं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G.
इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।